हेला वरिवन वेलकम टो माइंड मेंटेनर जैसे कि आप लोगी की डिमांड थी और जरूरी भी था हमारे लिए कॉंस्टिशन को स्टार्ट करना तो आज से अंजली मैं आपको कॉंस्टिशन कराएंगी ठीक है यह पहली वीडियो के कॉंस्टिशन की जिसमें आपको इंट्रो क्राम गुरूप जोइन करें हमारा ओके थैंक्यू इस्टार्ट करते हैं हलो एब्रिवन जैसे कल हमने कॉंस्टिशन की फर्स क्लास ली थी तो उसमें हमने कुछ पॉइंट्स बताए थे कि कॉंस्टिशन कैसे बना था क्या-क्या इसके समीतियां थी कौन-कौन सी सभाएं कौन समीति में किस-किस बत पर था कौन सभा में क्या मेंबर था सब कुछ हमने डिसकस किया था तो उसके कुछ थोड़े से पॉइंट्स और रहे हैं तो आज हम उन्हें कंटिन्यू करेंगे तो आपका काफी अच्छा सभी का सुपोर्ट मिला है काफी जुनोंने कमेंट में लिखा था कि कल पिक क्लियर नहीं आ रही थी तो आज थोड़ा कोशिश की है I hope आप लोगों को सबको अच्छा लगेगा देखने में भी और सुनने में भी तो चलिए स्टार्ट करते आज पहला पॉइंट है आज सम्विधान सभा ने 22 जुलाई 1947 को भारत का राष्ट्रे ध्वज सुईकार किया आपको ये सबसे जरूरी चीज है जो याद रखने है कि हमारा जो नैशनल फ्लाग है वो कब हमने अपनाया था तो उसकी डेट है 22 जुलाई 1947 ये धियान रखेगा आ आगे चलते हैं भारतिय सुतंत्रता अधिनियम 1947 इंडियन फ्रीडम एक्ट 1947 के पारिध होने के बाद सम्विधान सभा एक संप्रभू निकाय बन गई थी जब ये एक्ट लागू किया गया था उसके बाद से सम्विधान सभा खुद में अपने आप में एक संप्रभू बन लिया था अब उसके किसी काम में कोई भी हस्तक्षिप नहीं कर सकता था क्लियर नेक्स पॉइंट कहता है 24 जन्वरी 1950 को सम्विधान सभा ने जन गण मन को भारत के राष्ट्रगान के रूप में स्विकार किया गया ये एक और इंपॉटन पॉइंट है जो आपको याद हमारा है उसको हमने कब अपनाया था 24 जन्वरी 1950 इसे रविंद्रनाथ टेगोर ने बंगाली भाष्य में लिखा था सबसे पहले ये बंगाली भाष्य में लिखा गया था लेकिन काफी बार कुश्चन या आजाता है कि क्या नैशनल एंथम सबसे पहले अडॉप्ट करने के बाद ही गाया गया था तो गाइस इसका आंसर है नहीं जैसा आप पॉइंट में देख रहे हैं 27 दिसंबर 1911 में पहली बार भारतियर राष्ट्रे कॉंग्रेस की कलकत्ता सभा में इसे गाया गया था ये आपको जरूर ध्यान रखना है ये बहुत ही important question है जी एस के लेवल क question है ये कि हमारा जो national anthem है वो पहली बार adopt करने के बाद नहीं गया गया था बलकि 27 दिसंबर 1911 को INC की जो सभा हुई थी कलकत्ता में उसमें सबसे पहली बार गया गया था clear next point देखते हैं सम्विधान सभा की अंतिम बैठक 24 जनवरी 1950 को हुई जिस दिन हमने अपना national anthem adopt किया था उसी दिन सम्विधान सभा की अंतिम बैठक हुई थी और यही वो बैठक है यही वो दिन है जिस दिन स्वतंत्र भारत को अपना नया राश्ट्रपती पहला राश्ट्रपती मिला था कौन थे वो डॉक्टर राजींदर प्रसाद तो हमारे स्वतंत्र भारत के पहले राश्ट्रपती डॉक्टर राजींदर प्रसाद थे आई होप यह आप सब को मालूम ही होगा लेकिन फिर भी मैंने उसमें पॉइंट में डाल दिया तो आगे चलता है समविधान के निर्माण में दो वर्ज 11 महीने 18 दिन का समय लगा यह इतना इंपॉटन्ट है कि यह तो आप अपने दिमाग में बिल्कुल अच्छे से बैठा लीजे क्योंकि यह सभी को पता होना चाहिए कि हमारा कॉंस्टिटूशन कितने टाइम में बन 1949 को ही भारतिय समविधान ने कुछ प्रावधानों को लागू किया आप देख भी रहे हैं हमारे इस कॉंस्टिटूशन में सारे प्रावधान 1950 में लागू ना होकर 26 नवंबर 1929 में आधे लागू किये गए थे ठीक यही दिन नैशनल लीगल डे के तौर पे हम हर साल बनात है अब जो सबसे इंपोर्टन चीज़ है जो आप सबको बहुत जादा जरूरत है समझने की कि 26 नवंबर 1929 को हमने अपने समविधान को अपनाया था उसको हमने अपने आपको आत्मर्पित किया था और 26 जनवरी 1950 को हमने इसे लागू किया था जिसे हम रिपब्लिक डे के हर साल बनाते हैं तो यह डिफरेंस आप याद रखिएगा क्विशन आता है कई बार लेकिन बच्चे बहुत जल्दबाजी में यह डिफरेंस नहीं देख पाते और वह फटा-फट जल्दी जल्दी में 26 जनवरी 1950 लगाया था जबकि आप पूछा होता है कि हमने कब अपना अपनाया था हमने 26 नवंबर 1949 को और लागू किया था हमने 26 जनवरी 1950 को क्लियर मूल सम्विधान जो हमारा उस टाइम बना था उसमें 395 अनुच्षेद और 8 हनुसूची थी यह आप ध्यान रखना कि उस टाइम पर जब सम्विधान बनाया गया था तब आर्टिकल 395 थे 395 थे और 8 तो 8 शरड्यूल थी क्लियर लेकिन आज के समय में जो हम अब हम जो पढ़ते हैं उसमें 395 आर्टिकल्स है और 12 शरड्यूल है तो आप से जो भी कोई पूछे आपको यही बताना है कि presently हम जो पढ़ते हैं अगर कहीं question आता है कि सम्विधान में कितने article है और कितनी अनुसूचिया है तो आपको करके आना है 395 आर्टिकल और 12 शरड्यूल लेकिन अगर कहीं लिखा होता है कि मूल सम्विधान में कितने article और कितनी अनुसूचिया थी तो आपको लिखना है 395 article and 8 schedule clear तो ये कुछ point थे important जो हमने कल भी discuss किये थे और आज भी discuss किये तो ये point तो हमारे पूरे होते हैं बाकी हम धीरे धीरे आगे बढ़ते चले जाएंगे तो अब बात करते हैं हम कि हमारे constitution में क्या क्या चीज़े हैं हमारा constitution कितने parts में बटा हुआ है तो ये जैसा आप देख पा रहे हैं कि हमारा constitution जो है वो 22 parts में बटा हुआ है उन parts में 22 भागों में 395 article शामिल हैं और 12 अनुसूची है ठीक ये आप सभी को पता होगा लेकिन एक जो बहुत जादा important चीज़ है वो ये है कि आप last line में देख रहे होंगे कि यहाँ पर लिखा गया है कि सम्विधान का संक्षिप्त नाम आर्टिकल 393 में दिया गया है आपको मालूम है आपने जितने भी जो law students है उन्होंने जितने भी एक्ट पड़े होंगे उन सब में सबका short title extent सब कुछ section 1 में होता है लेकिन हमारा केवल constitution एक एक लौता ऐसा subject है जो जिसका short title आर्टिकल 1 में न देकर आर्टिकल 393 में दिया हुआ है तो आर्टिकल 393 क्या कहता है इस संविधान का संख्षिप नाम भारत का संविधान है यह आपको याद रहना चाहिए और इसमें बिल्कुल भी आप स्टेक मत कीजेगा क्योंकि बच्चे जलबाजी में आर्टिकल 1 ही लगा कर आज़ते है जबकि आर्टिकल 1 क्या कहता है यह भी हम आगे पढ़ेंगे तो यह पोर्शन हमारा यहीं कवर होता है इससे आगे अब हम प्रियम्बल की तरफ चलेंगे प्रियम्बल कहता है हमारा अब आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे भारत का संविधान यह इंगलिश और हिंदी दोनों में लिखा हुआ है तो जिसको जैसे सुटेबल लगे वो वैसे पढ़ सकता है देखकर हम भारत के लोग भारत को एक संपून प्रभुत्व संपन समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गंडराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनेतिक न्याय विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त कराने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंदुथा बढ़ाने के लिए ध्रड संकल्प होकर अपनी इस सम्विधान सभा में आज तारीक 26 नवंबर 1999 इस्वी मिती मार्गशीर्ष शुक्ल सब्तमी समवत 2006 विक्रमी को एतत द्वारा इस सम्विधान को अंगेकरित अधीनियमित और आत्मर्पित करते है यह आपको समझ में आया इसी के साथ आगे एक बार इंग्लिश में भी इसे मैं बता देती हूँ तो प्रियम्बल कहता है हमारा we the people of India having solemnly resolved to constitute India into a sovereign, socialist, secular, democratic, republic and to secure to all its citizens justice, social, economic and political liberty of thought, expression, belief, faith and worship equality of status and of opportunity and to promote among them all fraternity assuring the dignity of the individual and the unity and integrity of the nation in our constituent assembly this 26th November 1949 do hereby adopt, enact and give ourselves this constitution as you have seen, our preamble is the most important thing first I will tell you that it is the whole topic that we will discuss deeply in the next video because it is a different topic so today we will leave it here there are some important facts that you have seen like the time of the party amended once only by 42 amended act 1976 this is the most important question this is the question did you have eaten in Prasthavna and you have submitted yes Prasthavna Yes Prasthavna was done in 1942 when he was submitted at 1976 this is the second question the question is जाता है कि सम्विधान की प्रस्तावना या उद्देश्यगा में कितनी बार संशोधन किया गया है तो आपको याद रखना है कि केवल एक बार अभी तक संशोधन किया गया है इसमें और इस अंशोधन अधीनियम की जो इनफोस्मेंट डेट है वो है 3 जनवरी 1977 42 अमेंड डेट है नाइनटीन सेवंटेश्मेंट डेट है 3 जनवरी 1977 इसमें क्या क्या प्रति थापित किया गए थे साप्ति चून गया थे कि उसमें सवरिन देमोक्रेटिक रेपब्लिक और 22 यूनिटि अफ दे नेशन ये दोनो इस फार्ति टू अमेंड एक्ट ड्वारा इ आपको इतना समझ में आया होगा और मैं आप सबसे ये आशा जरूर करूंगी कि आप ये प्रियम्बल बहुत अच्छे से याद करें इसलिए मैं आज ये वीडियो सुफ यही तक बना रही हूँ बाकी इसके जो केस लॉज हैं और इसमें कौन-कौन सी बाती कहीं गई हैं किस को कितना समझ में आ रहा है कितना अच्छा लग रहा है सो थैंक यू बाई हला वर्यवन वेलकम तो मैंड मेंटर जैसे कि आप लोगी की दिमांड थी और जरूरी भी था हमारे लिए कौनस्टिशन को स्टार्ट करना तो आज से अंजली मैं आपको कौनस्टिशन कराएंगी ठीक है यह पहली वीडियो है कौनस्टिशन की जिसमें आपको इंटर्टेक्शन मिला कौनस्टिशन कब कब इनफोर्स हुआ था क्या क्या उसकी जरूरती थी ठीक है कैसे कैसे इस्टैबलिस्मेंट हुआ था उस कमिटी का ठीक है पहली वीडियो में आपको पसंद आएगी और इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा लाइक से रों सब्सक्राइब करें और साथ में टेलेग्राम ग्रूप जोइन करें हमारा ओके थैंक यू इस्टार्ट करते हैं